Hello everyone, welcome to my channel. तो इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ फ्रेंड्स एक ऐसा फेस pack जो आपके फेस की झाइयाँ हैं और कालापन है उसको दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा और इसको बनाना बहुत ही ईजी है और रियली में ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपकी जो झाइयाँ हैं वो कम हो जाएंगी और आपका जो फेस का कालापन है वो फर्स्ट टाइम में आपको दिख जाएगा कि वो थोड़ा बहुत हट गया है। और अगर आप इसको रेगुलर एक हफ्ते यूज़ कर लेते हैं रेमेडी को तो आपको इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा नज़र आएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए ऑरेंज का पील पाउडर, यानी कि संतरे के छिलके का पाउडर। तो इसको मैंने घर पर ही बना लिया था। इसको बनाना बहुत ईजी है। संतरे के छिलके आप लीजिए और उनको हल्की सी धूप दे दीजिए और जब वो सूख जाएँ तब उसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लीजिए। ये घर का बना हुआ है इसलिए थोड़ा दरदरा पिसा हुआ है। अगर आप बाहर का लेते हैं तो वो ज़्यादा बारीक पिसा होता है, लेकिन ये दरदरा ज़्यादा अच्छा रहता है फेस के लिए। तो हमें ये जो ऑरेंज पील का पाउडर है इसमें ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो स्किन को निखारने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं, कील मुहासों को ख़त्म करते हैं और फेस का कालापन को ख़त्म करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो आप घर पर बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अदरवाइज़ आप बाहर से भी ले सकते हैं। उसके बाद हमें लेना है दही। तो फ्रेंड्स ये दो चीज़ें ही लेनी है। दही में लैक्टिक एसिड होता है और ये दोनों चीज़ों में ही विटामिन सी होता है जो हमारे फेस के लिए बहुत ही बेटर है। तो इनको हमें बनाने के लिए क्या करना है, हमें एक से डेढ़ चम्मच ये पील पाउडर ले लेना है और इस तरीके से ये पील पाउडर लेना है और फिर इसमें हमें मिक्स करनी है दो से तीन चम्मच दही। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो हमारा ये पील पाउडर है इसमें थोड़ा दरदरापन है थोड़ा सा हल्का सा ख़त्म हो जाए। तो इसको इस तरीके से मिक्स करके आपको इसको पंद्रह मिनट के लिए रख देना है ऐसी, ताकि जो ये हमारा स्क्रब है, सॉरी pack है, ये अच्छे से तैयार हो जाए। ये स्क्रब का काम भी करेगा और pack का काम भी करेगा। तो पंद्रह मिनट के लिए हम इसको रख देंगे। और अगर आप घर बाहर से पाउडर लाते हैं तो वो बारीक पिसा होता है, तो आप उसको पाँच मिनट के लिए दही डाल के ऐसे रख सकते हैं। तो पंद्रह मिनट के बाद कुछ इस तरीके का ये हो जाएगा। इसके जो ये पेस्ट है ये फूल जाएगा हल्का हल्का। फिर हम इसको अपने फेस पर अप्लाई करेंगे। तो इसको फेस पर आप, आपको अपने एक pack की तरह इस तरीके से अप्लाई कर लेना है पूरे फेस पर और पंद्रह से बीस मिनट के लिए आपको छोड़ देना है ताकि इसके गुण जो हैं वो आपके फेस पर जाकर अच्छा वर्क करें। तो आपके फेस पर अगर झाइयाँ हो गई हैं तो उसमें ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो इस तरीके से इसको आपको अपने फेस पर अप्लाई करना है, जैसे कि मैं आपको पिक्चर में दिखा रही हूँ। और पूरे फेस पर इसको अच्छे से अप्लाई कर लीजिए ताकि इसका इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा नज़र आए आपको। तो इसको पंद्रह मिनट आपको रखना है, पंद्रह से बीस मिनट। और जब ये अच्छा हल्का सा दरदरा हो जाएगा, सूख जाएगा, तो अब मैं जो मेरे पास बचा हुआ था इसका, उसको मैं अपने फेस पर अच्छे से स्क्रब कर लूँगी। आपको पहले इस pack की तरह इसको लगाना है पंद्रह से बीस मिनट। उसके बाद जब इसका हटाने का टाइम आएगा, इस तरीके से आपको इसको अपने फेस पर स्क्रब कर लेना है।
एक तरीके से ये आपका फेशियल का काम करेगा और रियली में बहुत ही इफ़ेक्टिव है क्योंकि ऑरेंज का जो पील होता है वो बहुत अच्छा होता है फेस के लिए। तो इसको इस तरीके से अप्लाई करना है और फिर बाद में आपको अपना फेस नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है और इसके लगाने के बाद आपको कोई फेस वॉश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप इंस्टेंटली देखेंगे कि बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा आपके फेस पर। तो इस तरीके से आपको इसको अप्लाई करना है। देखिए इस तरीके से आपको हल्का हल्का रब करके अपने फेस को, पूरे फेस को क्लीन कर लेना है अच्छे से और फिर आपको हल्के हल्के हाथों से टॉवल से अपना फेस को साफ़ कर लेना है। तो आप खुद ही देखेंगे कि आपके फेस पर एक फ्रेशनेस फील होगी, बहुत ही अच्छा आपको फील होगा। तो इस तरीके से आपको उसको यूज़ करना है। देखिए मुझे अपने फेस पर इतनी ज़्यादा फ्रेशनेस फील हो रही है कि बहुत ही अच्छा लग रहा है और आप देख रहे होंगे हल्का हल्का ग्लो भी नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से इसको यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.